हेलो एब्रिवन, वेलकम बैक टू मधुलिकार स्टूडियो आज का ये वीडियो बहुत ही इंड्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज मैं बताने जा रही हूँ आपको टेक्चरड वॉल क्लॉक जो मैंने बहुती easy steps में और बहुती आसान समान के साथ बनाया तो कोई भी इस art को friends easily कर सकता है अगर आप channel पे नए हो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो guys एक छोटा से request है channel को subscribe की निये बना मत जाईए आपका एक छोटा सा like and subscribe मुझे बहुत motivate करता है तो चलिए वीडियो को start करते है friends आज की इस beautiful सी clock बनाने के लिए मैंने round base लिया है वो भी 14 इंच का base है तो आप size अपने according ले सकते है और उसके बाद मैंने इसको करने के लिए जैसो apply किया है आप चाहे तो जैसो apply कर सकते है और नहीं तो white acrylic paint इस्तमाल कर सकते है कोई भी चीज जो भी आपके पस available है आप उसके दो coat कर दीजिए और चाहे तो आप sponsor कर दीजिए या brush के साथ मैंने sponsor किया है उसके बाद मैंने यहाँ पे जो हमारी clock को बहुत unique और सुन्दर बनाता है और बहुत easily हमें available है वो यहाँ पे मैंने लिया है acrylic putty जो कोई भी hardware के store पे आपको easily available है तो यहाँ पे मैंने acrylic putty ली है और मैंने knife लिया है तो guys आपके पास इस तरह का अगर knife नहीं है तो आप एक काम कर सकते है spoon तो हमारे पास होती है तो अगर आपके पास ice cream spoon है तो वो इसके लिए best है क्योंकि वो इसी की shape में होती है तो ice cream spoon को आप इस तरह से as a knife use कर सकते है और वो भी नहीं है तो आप एक छोटा वाला spoon लेके उसको इस तरह से texture दे सकते है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जिस तरह से मैंने color लिया है और उसको मैंने अपने board पे रखके उसको इस तरह से press करते हुए पीछे से pull किया है तो same इसी तरह से आपको इसे करते जाना है अगर आपको यह बनाने में थोड़ी से भी difficulty हो रही है तो आप एक plain paper पे पहले इसका practice कर सकते हैं तो यह कोई मुश्किल काम नहीं है आप इसको बहुती easily इस texture को create कर सकते हैं तो बहुती easily आपको इस तरह से पीछे की तरफ इसको लेके आना है और इस तरह से हम इसको पूरा circle इस तरह से complete कर देंगे तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने पूरा इस तरह से एक round कर दिया है और second round भी मैंने start कर दिया है ताकि आपका time वीडियो बनाने में ज्यादा लेंदी ना हो इसलिए मैं इस process को थोड़ा आपको जल्दी से करके दिखा रही हूँ यह art बहुती interesting है आप एक बार करके तो से line by line इसको करते वे मैंने create कर लिया है जैसे हम flower बनाते उसे तरह से यह पूरा flower मैंने complete कर लिया है और side में भी मैंने इस तरह से paste को लगा लिया ताकि यह side से wood का color ना दे white total white color हो जाए तो इस तरह से मैंने इसको किया अब यहां पे मैंने texture white लिया है तो texture white मैं यहां पे use कर कर सकते वाय टेक्रेलिक पेंट का भी आब डायरेक्ट रेड़ कर सकते हैं हो तो इसको थोड़ा मजभूती देगा और हाव फ्रेंज अगर आपको लग रहा है कि आपका कुछ प्रब्लम आ है आपका क्रैक्स ए खुट ले लिजे तो आपक्रे काम और कर सकते हैं आप अपने ऊक्रीलिक साइन थोड़ा से थोड़ा साइक्रेलिक पुट्व करो यू और अपने गॉल को वाइड ऐसके कब सब्सक На यहांसे आपके पास नहीं है तो वाल पूट डायरेक्ट एक्रिलिक पेंट युज़ कर सकते हैं तो इस तरह से यह कमप्लीट होने के बाद यहां पे आप मैं ले रही हूं गोल्डन पेंट तो डेस्ट पाउडर है तो वो भी ले सकते हैं मैंने यहां एकट यूज किया और साथ में ले रहे हूँ स्पॉण तो दिखेँ स्पॉणज को मैं बहुत जड़ादा प्रेस नहीं करी बहुत ही में स्लोप करके आपको यहां पर मैं दिखा रही हूं कि मैं भहुत ही दीरे-दीरे प्रेस करते वह इसको स्पॉंज टेकनिक करी क्योंकि रोल फॉयल नहीं करना चाहते है तो एक सिंपल भी है जो मैं आपको करके दिखा रही हूं तो इस तरह से मैं कहीं कहीं पे स्पॉंज से इसको लुक दे रही हूं आप देखिए इस तरह से मैंने कहीं कहीं पे इसको टेक्शर दिया है और बस इस तरह से हमारा ये क्लॉक रेड हो गई है यहाँ पर मैंने आपको डारेक्ट दिखाया है मैंने मशीन लगा कि आपको नहीं दिखाया है क्योंकि एक छोटा से इजी सा प्रोसेस है जो आप कर सकते हैं अगर आपको कोई